प्रिय भक्तगणों, आप सभी को सादर प्रणाम। प्रिय भक्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं दो अंक वाले जातक कैसे होते हैं। जिन जातक का मूलांक दो होता है, उनका भविष्य कैसा रहता है, वह अपने जीवन में कैसे रहते हैं, आइए जानते हैं मूलांक दो वालों का भविष्य कैसा होता है। प्रिय भक्तों, जिन जातकों का मूलांक दो होता है, वह जातक अत्यंत भावुक, चंचल होते हैं। ऐसे जातकों में प्रेम की अधिकता अधिक होती है। ऐसे जातक व्यवहार कुशल होते हैं। मूलांक दो वाले जातक वाक्पटु और शीघ्र ही मित्र बनाने की कला इनमें बहुत अधिक होती है। ऐसे जातकों का प्राय क्षण क्षण रंग बदलता रहता है। पल में तोता तो पल में कुछ और होते हैं। ऐसे जातक अधिक भावुकता के कारण स्वयं को ही कभी-कभी संकट का आमंत्रण देते हैं। मूलांक दो वाले जातक कर्मठ होते हैं, पर समय पर कभी अपना काम पूरा नहीं करते हैं। मूलांक दो वाले व्यक्ति विनोद प्रिय, बैठकबाज यानी बहुत ज़्यादा बतूनी होते हैं। मूलांक दो वाले जातक सुंदर स्त्रियों के प्रति अधिक आकर्षण रखते हैं। ऐसे जातक समय के पाबंद नहीं होते हैं। जिन जातकों का मूलांक दो होता है, उनका उत्साह दूध में उफान की भांति क्षणिक होता है। मूलांक दो वाले व्यक्ति योजनाएँ तो लंबी लंबी बनाते हैं, मगर उस पर अच्छे से कार्य नहीं कर पाते। मूलांक दो वाले व्यक्ति वचन को तो देर से पूरा करते हैं, लेकिन मूलांक दो वाले व्यक्ति गुप्त बात पेट में पचा नहीं सकते। ये किसी भी तरह की बात को अपने पेट में नहीं रख सकते। वास्तव में मूलांक दो वाले व्यक्ति टालमोल प्रकृति के होते हैं। इनका पारिवारिक जीवन मध्यम सुखी रहता है। मूलांक दो वाले व्यक्ति बहानेबाजी में पटु होते हैं। शीशे में उतरना तो कोई इनसे सीखे, लेकिन ये धोखेबाज कभी नहीं होते हैं। मूलांक दो वाले व्यक्ति कभी किसी का दिल नहीं तोड़ते हैं। यह बहुत ही सरल मन के होते हैं।
इनका मन गंगा की तरह निर्मल रहता है। मूलांक दो वाले व्यक्ति अपनी भूल, अपनी गलती का तत्काल स्वीकार कर लेते हैं। इनका हृदय बहुत ही विशाल होता है। मूलांक दो वाले व्यक्ति मिलजुल कर अपना काम बना लेते हैं। मूलांक दो वाले जातक दुश्मन के प्रति कठोर भाव अधिक समय तक नहीं रखते। संकट आ जाने पर वह अपने दुश्मन का साथ भी दे देते हैं। मूलांक दो वाले व्यक्ति घरेलू प्रकृति के होने के कारण भीरू भी कभी-कभी हो जाते हैं। इसके बावजूद ये अपनी वाक्पटुता और बहुरूपी स्वभाव के कारण समाज में सम्मान पाते हैं। मूलांक दो वाले जातकों का जीवन प्रथम चरण में संकटमय, द्वितीय चरण में अत्यंत सुख, सुखकारी, आयु के मध्य के दौर में नाना प्रकार के सुखों को प्राप्त करते हैं। मूलांक दो वाले व्यक्ति धन संबंधी हानि होने पर बेतरह अधीर हो जाते हैं। उनका अपने आप पर नियंत्रण नहीं रहता। मूलांक दो वाले जातक रजोगुण प्रधान शीघ्रगामी होते हैं। मूलांक दो वाले जातक नीतियां तो पक्की बनाकर रखते हैं, पर विचार बिखराव पाए जाते हैं। इनके विचारों में कभी-कभी बिखराव सा आ जाता है। मूलांक दो वाले जातकों को मित्रों का एक बड़ा समूह सदैव इनको घेरे रहता है। इस कारण कभी-कभी ये हानि भी उठाते हैं। मूलांक दो वाले व्यक्ति संकालु प्रकृति के होने के कारण मन से कभी-कभी बहुत ज़्यादा परेशान भी हो जाते हैं। मूलांक दो वाले व्यक्ति अपने घर परिवार से बहुत ज़्यादा प्रेम करते हैं। जिन जातकों का मूलांक दो होता है, उनको सुंदर पत्नी की प्राप्ति होती है और वह पत्नी हर समय इनका साथ भी देती है। एक इनका जीवन साथी ही होता है जो इनकी मन की भावनाओं को समझता है, अन्यथा इनकी मन की भावनाओं को कोई और व्यक्ति शीघ्र नहीं समझ पाता। इसलिए इनके जीवन में इनकी जीवन साथी की अधिक भूमिका रहती है। मूलांक दो वाले जातक अपनी पत्नी और संतान के प्रति सदैव विश्वसनीय होते हैं। मूलांक दो वालों की पत्नी अत्यधिक सुंदर, पति प्रिय और मीठा बोलने वाली होती हैं। आप स्त्री जातक या स्त्री अधिकारी से अपना कार्य सरलता से निकाल सकते हैं।
आपको स्त्रियों से जीवन में बहुत अधिक लाभ मिलता है। मूलांक दो वाले की यदि करियर की बात करें तो इनको जल संबंधी वस्तुओं से अधिक लाभ होता है। इनका व्यवसाय तरल रसदार वस्तुएँ, कमीशन एजेंट, कलाकार, रंगमंच, फ़िल्म गायक, पत्रकार या फिर एक अच्छा कवि भी हो सकते हैं। मूलांक दो वाले जातक मन से काफ़ी भावुक होते हैं। यदि मूलांक दो वाले जातकों को मानसिक रूप से कोई समस्या हो रही हो या फिर मानसिक रूप से परेशान रहते हैं तो ये मानना चाहिए कि जन्म कुंडली में या फिर इनके जीवन में चंद्र ग्रह उत्तम नहीं है, क्योंकि मूलांक दो वालों का स्वामी ग्रह चंद्रमा होता है। इसलिए अगर मूलांक दो वाले जातकों के जीवन में मानसिक समस्याएँ बनी ही रहती हैं तो ये ज़्यादा से ज़्यादा अपने चंद्र ग्रह को मज़बूत करें, तभी ये जीवन में अपने सफलता पा सकते हैं। क्योंकि जब आपका मन ही मज़बूत होगा, तभी आप अपने जीवन में सफल हो सकते हैं। तो प्रिय भक्तों, ये थी कुछ खास जानकारी मूलांक दो वाले व्यक्तियों के बारे में। अब हम आपको बताते हैं कुछ ऐसे उपाय। यदि किसी किसी जातक का मूलांक दो है और वो मानसिक रूप से बहुत ज़्यादा कमज़ोर है या फिर किसी भी प्रकार से उसको मानसिक रूप से कष्ट रहता है तो वो अपने जीवन में इन उपायों को करके आगे बढ़ सकते हैं। तो प्रिय भक्तगणों, हम आपको बताने जा रहे हैं बहुत ही काम के उपाय। जिन जातकों का मूलांक दो होता है, ऐसे जातकों को भगवान शिव की अधिक से अधिक आराधना करनी चाहिए, क्योंकि भगवान शिव ही चंद्र ग्रह के अधिष्ठाती देव माने जाते हैं। भगवान शिव की पूजा करने से आपके चंद्र ग्रह से संबंधित किसी भी प्रकार का दोष क्यों न हो, वह स्वतः ही समाप्त हो जाता है। इसलिए इसलिए सोमवार के दिन आप कच्चा दूध शिवलिंग पर अर्पित करें। उसके बाद में आप पंचामृत चढ़ा भगवान चढ़ाकर भगवान शिव को गंगा जल भी अर्पित करें। ऐसा करने से आपके जो भी पाप दोष हैं वह दूर होंगे और आपको जीवन में भगवान शिव की कृपा प्राप्त होगी। दूसरा उपाय यह है कि आप सोमवार के दिन भगवान शिव को खीर का भोग अवश्य लगाएं चांदी की कटोरी में। ऐसा करने से आपको बहुत जल्द ही अच्छा फल मिलने लगता है। और सबसे महत्वपूर्ण उपाय यह है कि जिन जातकों का मूलांक दो होता है, उनको अधिक से अधिक अपनी माता जी की सेवा करनी चाहिए, क्योंकि चंद्र ग्रह माता का कारक होता है। इसलिए आप जितना अधिक अपनी माता जी से अपने संबंध मधुर रखते हैं, उतना ही आपको जीवन में सफलता प्राप्त होगी। इसलिए आप सच्चे मन से अपनी माता जी की सेवा कीजिए, उनके चरण स्पर्श कीजिए, आपको सफलता खुद ब खुद मिलने लगेगी। और सबसे महत्वपूर्ण उपाय यह है कि आप सावन माह में या फिर किसी भी माह की त्रयोदशी को, शिवरात्रि को भगवान शिव का रुद्राभिषेक कराएं। ऐसा करने से आप सभी समस्याओं से निजात पा जाएंगे और आपको भगवान शिव की कृपा प्राप्त होगी। तो प्रिय भक्तगणों, ये थी कुछ खास जानकारी मूलांक दो वालों जातकों के लिए। यदि आपको हमारी यह जानकारी अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक करें और कमेंट्स में बताएं आपको ये जानकारी कैसी लगी। धन्यवाद। और एक और ज़रूरी बात, कमेंट्स में हर हर महादेव अवश्य लिखें। धन्यवाद।